Drawing education चैनल में आपका स्वागत है। आज हम सेवन्थ क्लास के नाइन और टेन कोण बनाएंगे। नाइन का क्वेश्चन है, एक समकोण त्रिभुज बनाओ जिसका कर्ण ए बी रेखा के समान और एक भुजा ए रेखा के समान दी हो। तो पहले हमें एक कर्ण ए बी दिया हुआ है, तो हम ए बी एक कर्ण लेंगे, इसके ही बराबर आधार रेखा खींचेंगे। जैसे ए बी मैंने छः सेंटीमीटर लिया तो ए बी आधार जो है वो भी छः सेंटीमीटर ही लेंगे और भुजा ए रेखा के समान दी है, यह है ए। अब ए बी सरल रेखा जो है इसका समद्विभाजन करेंगे। आधा से ज़्यादा प्रकार निकालकर ए बी रेखा का समद्विभाजन करेंगे। जहाँ पर दोनों चापें आपस में कट रही हैं वहाँ से डॉटेड लाइन लेते हुए ए बी रेखा को दो भागों में बांटना है। समद्विभाजन का जो सेंटर पॉइंट है वहाँ प्रकार रखकर ए बी रेखा पर एक हाफ सर्कल अर्धवृत्त लेंगे। समद्विभाजन का मध्य बिंदु है उसे नाम देंगे ओ। अब जो हमारे पास एक भुजा ए दी हुई है उसके बराबर प्रकार निकालेंगे, ए बिंदु पर रखेंगे, अर्धवृत्त को काटेंगे। यह है बिंदु सी। ए और सी को मिलाएंगे, सी और बी को, और ये कोण नंबर नाइन बनकर तैयार है। टेंथ क्वेश्चन है, एक समकोण त्रिभुज बनाओ जिसका आधार ए बी रेखा के समान और एक आधार कोण बी बी के समान दिया हो। आधार ए बी दिया हुआ है तो आधार ए बी लेंगे। जितना हम हमें दिया गया है उतना ही हम आधार लेंगे, आधार रेखा लेंगे और एक आधार कोण बी दिया हुआ है। ध्यान देना है बी दिया हुआ है तो ये बी पर ही बनेगा। आधार कोण ए दिया गया होता है तो वो ए पर ही बनता है। तो ये आधार कोण बी है दिया हुआ। पहले एक चाप लेंगे, फिर चाप को थोड़ा कम करेंगे और ये उसी के समान बी बी बिंदु पर आधार कोण बनाएंगे।
बी को चाप से मिलाते हुए ऊपर की तरफ को बढ़ाना है, डार्क लाइन लेनी है। अब ए बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। एक चाप लेंगे, प्रकार को उतना ही रखकर दो चापें इस चाप पर काटेंगे। चाप को ऊपर बढ़ाते हुए इस चाप को उसी बिंदु से काटेंगे। तो ये हमारा 90 डिग्री का कोण बन गया। 90 डिग्री के कोण की चापें जहां आपस में कट रही हैं उसे ए बिंदु से डार्क लाइन में मिलाना है। जहां पर ये दोनों रेखाएं मिल रही हैं, ये है बिंदु सी और ये कोण नंबर 10 भी हमारा बनकर तैयार है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.